हे दोस्तों नमस्कार इस वीडियो में हम बात करेंगे भोपाल से सांसद साधवी प्रग्या ठाकूर की तरफ से एक बहुत बड़ा विवाधित बयान निकल के सामने आ रहा है और इन्होंने बयान उस टाइम पे दिया जिस टाइम पे बीजेपी के बड़े नेता की मृत्ति ह बीजेपी के आपको याद होगा पिछले दिनों अरोड यटली की मृत्ति हो गई जो बीजेपी की तरफ से वित्त मंत्री और अक्षा मंत्री रह चुके हैं और उनकी मृत्ति के बाद सरधांजली देने आई प्रग्या ठाकूर जो भोपाल से सांसद है और बीजेपी का ब कोपाल में अरोड जेटली और मद्वेदेश के पूर्व सियम रहें बाबुलाल गवर की सरधांजली सभा में और उन्होंने सारे नेताओं के मोजूदगी में ये ब्यान दिया और यहां पर कहा कि क्या कहा आये देखते हैं और इन्होंने कहा कि जो भी चीजे हो रही है या इन्होंने विपच्छ परमड़ा और न्होंने कहा कि विपच इसके लिए जादो टोना करे रहां उन्होंने ये भी कहा एक महराज थे इनों ने महराज ने िन्हें साओदान किया था कि कुछ भी हो सकता है ब्य जेपी आफिस में बाबुलाल अरुड जेटली असरधानजल आए थे उन्होंने कहा कि बहुत बुरा समय चल रहा है विपच एक मारक सक्ति का प्रयोग करेगा और आपकी पार्टी और उनकी नेताओं के लिए ये कर रहा है मतलब जो भी विपच कर रहा है वो एक मारक सक्ति का प्रयोग कर रहा है जिसकी वजह से बीजेपी की जो बड़ फिर लेटेस्ट ब्रेकिंग नियूज, कुछ भी बयान बाजी आती है, उसको जानना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा, मिलते हैं नेक्स दूमें, जहें दोस्तों, जा भारत!